नमस्कार, स्वागत है आपका SPN9news में। मैं हूं आपके साथ श्रुति। बात करने जा रहे हैं मुद्दे की बात दर्शकों के साथ। जिस तरह से हमारे प्रोग्राम्स में आपके कमेंट्स आते हैं, आज हमने सोचा कि उन कमेंट्स पे आ, कुछ बातें करते हैं अपने दर्शकों के साथ में। जैसे कि बात करेंगे नवजोत सिंह सिद्धू को लेकर। हमने प्रोग्राम बनाया था नवजोत सिंह सिद्धू क्या दूसरी पार्टी में शामिल होंगे। टकसाली के अध्यक्ष ने कहा था कि अगर नवजोत सिंह सिद्धू उनके साथ उनकी पार्टी में शामिल होते हैं तो उन्हें मुख्यमंत्री पद के लिए भी ऑफर किया जा रहा था। वहीं हमने सवाल किया था कि क्या नवजोत सिंह सिद्धू इस पार्टी में शामिल हो जाएंगे, तो वहीं हमारे एक दर्शक हैं, उनका नाम है रामजी पटेल, उन्होंने कमेंट कर ये लिखा था, अरविंद जी सिद्धू जी को पार्टी में शामिल करें, इससे पार्टी मजबूत होंगे और उनका सारा आ, मांग मा, मांग मान लिया जाए। यानी कि इन्होंने लिखा है कि अरविंद जी यानी कि दिल्ली के aap party से हैं, दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल जी अगर सिद्धू को पार्टी में शामिल करें, इससे पार्टी मजबूत होगी और उनका सारा उनके सारे मांग मान लीजिए। यानी कि यहाँ पर देखें तो जिस तरह से दर्शकों ने यहाँ पर रुचि दिखाई है, नवजोत सिंह सिद्धू हमेशा ही चर्चाओं में रहते हैं। इसके साथ ही यहाँ पर जो उन्होंने कहा है कि नवजोत सिंह सिद्धू जो हैं वो aap party में शामिल हो जाएं, इससे पार्टी मजबूत हो जाएगी। आपका इस बात में क्या राय है? क्या नवजोत सिंह सिद्धू को आपके सा, आपके साथ हाथ मिला लेना चाहिए? बता दें आपको कि जिस तरह से नवजोत सिंह सिद्धू चर्चाओं में रहते हैं, लेकिन इस समय कहीं ना कहीं वो गायब से लग रहे हैं। इस ऐसे में देखा जाए तो लगातार ये चर्चाएं बनी रहती हैं कि क्या सिद्धू पार्टी फिर से बदलेंगे, क्या सिद्धू अलग पार्टी ज्वाइन करेंगे, इन सब को लेकर सवाल होता ही रहता है। इसके साथ ही आप इस बात में क्या कहते हैं, आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट कर बता सकते हैं। अब हम चलते हैं महाराष्ट्र की ओर। जी हाँ, जिस तरह से महाराष्ट्र में uddhav thackrey की सरकार बनी है, वहाँ पर मुख्यमंत्री के तौर पर uddhav thackrey ने पद uddhav thackrey ने शपथ ग्रहण किया है। उसके बाद उन्होंने मुख्यमंत्री पद का कार्यभार कार्यभार संभाला है। इस पर भी दर्शकों का क्या कहना है बताते हैं आपको। हमारे एक दर्शक हैं, उन्होंने कहा, राजनीथम उनका नाम है, रंजीथम उनका नाम है। उन्होंने कहा है कि नरेंद्र मोदी और amit shah इसे मैं जिस तरह से उन्होंने कहा है, उन्होंने जो लिखा है मैं वो पढ़ना चाहूँगी। उन्होंने लिखा है, Narendra Modi and Amit Shah have developed only Gujarat and other states, both of them destroying the country. Uddhav Thackeray ji will do better for Maharashtra through the help from Congress and NCP. यानी कि जिस तरह से इन्होंने uh, लिखा है कि uddhav thackrey जो हैं वो काफ़ी अच्छा करेंगे महाराष्ट्र में एनसीपी और कांग्रेस के साथ मिलकर। देखा जाए तो महाराष्ट्र में जिस तरह से सियासी समीकरण बदले हैं, कभी बीजेपी तो कभी एनसीपी, कभी शिवसेना, कभी कांग्रेस, हर तरह से बयानबाजी होती रही। मुख्यमंत्री पद को लेकर पेंच फंसा रहा, राष्ट्रपति शासन भी लागू हुआ, वहीं सरकार बनाने की पूरी कोशिश होती रही। और इसी के साथ ही जो अब उभर कर जो तस्वीरें सामने आ रही है उसमें बता दें आपको, uddhav thackrey ने मुख्यमंत्री पद की शपथ ले ली है और इसके साथ ही उन्होंने यहाँ पर बहुमत भी साबित कर दिया है। जी हाँ, बता दें आपको कि uddhav thackrey यहाँ पर बहुमत भी साबित कर चुके हैं। आज ही के दिन उन्हें बहुमत साबित करना था, इसी के साथ ही उन्होंने बहुमत साबित भी किया। लेकिन अब जो बातें हो रही हैं कि यहाँ पर uddhav thackrey जो हैं वो यहाँ पर अच्छा अच्छा करेंगे या नहीं, क्या सरकार जल्दी ही गिरेगी, क्या सर, क्या महाराष्ट्र में क्या नया होगा, उसको लेकर आपकी क्या राय है, आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट कर बता सकते हैं। और जिस तरह से महारा-, महाराष्ट्र में शिवसेना, एनसीपी और कांग्रेस एक साथ आए हैं और उनकी सरकार बनी है, ऐसे में देखा जाए तो दो विचारधारा एक साथ आए हैं, तो महाराष्ट्र में किस तरह से जिस तरह से समी-, सियासी समीकरण बदले हैं तो यहाँ पर क्या-क्या नया-नया बदलाव आएगा, देखना दिलचस्प होगा। इसी के साथ ही महाराष्ट्र में ही जिस तरह से raj thackrey को uddhav thackrey ने शपथ ग्रहण समारोह में बुलाया था, वहीं देखा जाए तो महाराष्ट्र में कई किरदार सामने आए थे, जिसमें एक शख्स जो है वो इन, इन सब के बीच में कहीं भी नज़र नहीं आए। यानी कि जब से विधानसभा चुनाव हुआ था, नतीजे आए थे और उसके बाद जो है यहाँ पर मुख्यमंत्री पद को लेकर पेंच फंसा और इसमें देखा जाए तो शिवसेना की तरफ से संजय राउत ने कई बयानबाजी किए। यहाँ पर उन्होंने कहा कि मुख्यमंत्री तो शिवसेना का ही होगा, लेकिन इन सब में raj thackrey कहीं पर भी नज़र नहीं आए। इसके साथ ही जब uddhav thackrey ने raj thackrey को न्योता दिया शपथ ग्रहण समारोह के लिए, तो raj thackrey यहाँ पर शामिल होकर सबको चौंका दिए। बता दें आपको कि raj thackrey ने अलग पार्टी बना ली है, मन से पार्टी बना ली है। उस वहीं बता दें कि उन्होंने परिवार से अलग होकर और ये पार्टी बनाई थी। इसके साथ ही कहा जाता है कि दोनों भाइयों में मतभेद हैं और ऐसे समय में raj thackrey जो हैं वो uddhav thackrey के शपथ ग्रहण समारोह में शामिल हुए। तो वहीं आपको बता दें कि इसमें जो हमारे दर्शक हैं उन्होंने भी कमेंट किया था और raj thackrey पे जो हमने प्रोग्राम बनाया था उन्होंने मराठी में कुछ लिखा है, लेकिन हमने उसका हिंदी अनुवाद किया और हिंदी अनुवाद में जिस तरह से हमने पाया उसमें कि दूध में चीनी मिल जाना, जिस तरह कहा जाए तो दूध में अगर चीनी मिल जाए तो काफ़ी अच्छा होता है। और यहाँ पर दोनों भाइयों को मतभेद भुलाकर और अपने भविष्य के लिए सोचना चाहिए। बता दें आपको कि महाराष्ट्र में सियासी समीकरण तो बदलते रहे हैं, लेकिन यहाँ पर भाइयों का प्रेम भी देखने को मिला है। uddhav thackrey यानी ठाकरे परिवार से कोई पहला मुख्यमंत्री बना और इसके बाद जो प, अ, उनके परिवार में जो मतभेद थे उन सबको भुलाकर uddhav thackrey ने raj thackrey को न्योता दिया। raj thackrey इस समारोह में, शपथ ग्रहण समारोह में शामिल हुए। बता दें आपको कि ये शपथ ग्रहण समारोह में कई हस्तियां शामिल रहे हैं, उनमें से जो चर्चे में रहे वो हैं raj thackrey. मतभेद होने के बावजूद भी उन्होंने भाई के शपथ ग्रहण समारोह में हिस्सा लिया, इसने सबको चौंका दिया था। बता दें आपको कि जिस तरह से अब महाराष्ट्र में क्या है कि uddhav thackrey ने मुख्यमंत्री पद की शपथ ले ली है, बहुमत भी साबित कर लिया है। अब देखना दिलचस्प होगा कि महाराष्ट्र में और क्या-क्या नया होने वाला है। आप हमें इन सब सियासी घटनाओं और इन सब में आप हमारी खबरों के खबरों को देखते हैं, उन सब में आपकी क्या राय है, आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट कर ज़रूर बताएं। और इसके साथ ही हम आपसे फिर से मुलाकात करेंगे और फिर एक नए मुद्दे के साथ आपसे बात करेंगे। तब तक के लिए दीजिए इजाज़त, नमस्कार।